नमस्कार दोस्तों, technology smartphone चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप मार्केट में smartphone लेने जाओगे तो मार्केट में बहुत टाइप के smartphone आपको मिल जाएंगे। शायद बहुत ही कम लोगों को यह पता होगा कि जो smartphone वाले बाय करने गए हैं उसमें क्या अच्छाइयाँ क्या बुराइयाँ, यानी कि प्रो और कॉन्स। इस वीडियो में हम आप लोगों को बीस हज़ार के रेंज में बेस्ट smartphone और उसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे, जिससे आपको smartphone बाय करने में कोई परेशानी ना हो।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात ये।
पहले नंबर पे हमने रखा है Motorola Edge twenty Fusion five G. सबसे पहले इसके प्रोज की बात करते हैं। देखने में इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगता है, इसका इन हैंड फील काफ़ी सही है और यह फ़ोन ज़्यादा भारी भी नहीं है। इसका डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसमें 6.7 inch full HD plus super AMOLED display 90 hertz refresh rate के साथ आता है। इस फ़ोन का डिस्प्ले 10 बिट डिस्प्ले है और यह एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है, जो काफ़ी ब्राइटनेस डिस्प्ले है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 लगा हुआ है, जो अच्छी बात है। यह MediaTek Dimensity 800 U five G processor के साथ आता है। इस प्रोसेसर में गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। गेमिंग करते समय फ़ोन ज़्यादा हीट भी नहीं होता। इसमें फाइव जी के तेरह बैंड दिए गए हैं और कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट मिलता है, यानी जहां पर नेटवर्क प्रॉब्लम होता है वहां पे यह नेटवर्क को बूस्ट करके अच्छा नेटवर्क देने की कोशिश करता है। इस फोन के बैक में 108 मेगापिक्सल का कैमरा है, जिससे इमेज क्वालिटी बहुत अच्छी आती है और बैक कैमरे से 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो बहुत अच्छी बात है। फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल का दिया गया है, जिससे इमेज बहुत शार्प आता है। इस फोन को पीसी या टीवी में कनेक्ट कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि यह स्टॉक एंड्रॉयड के साथ आता है, यानी किसी प्रकार का ब्राउज़र या एड्स नहीं आते हैं। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ थर्टी वाट का चार्जर है, जो अच्छा बैटरी बैकअप दे देता है। इस फोन में सिक्स जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी का कॉम्बिनेशन दिया गया है। अब इस फोन के कॉन्स की बात करें तो इसका फिंगरप्रिंट सेंसर साइड में दिया गया है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर होता तो और अच्छा होता। नाइट में फोटो शूट करने पर इमेज क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं आती है। इसमें स्टीरियो स्पीकर नहीं है, मोनो स्पीकर दिया है। यह हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ आता है, यानी एक साथ दो सिम या एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के लिए अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देने होंगे। मेरे हिसाब से यह फ़ोन उन्नीस हज़ार के रेंज में बेस्ट फ़ोन है। technology smartphone चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से technology smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं। अगला फ़ोन है Realme nine Pro five G। सबसे पहले इसके प्रोज की बात करते हैं।
की बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है क्योंकि इसमें बैक में ग्लास दिया गया है। इसका डिस्प्ले अच्छा है। इसमें 6.6 inch full H D plus I P S display 120 twenty hertz refresh rate के साथ आता है और मैक्सिमम 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। इस डिस्प्ले का ब्राइटनेस और व्यू एंगल काफ़ी अच्छा है। इस फोन में जो प्रोसेसर यूज हुआ है वह Qualcomm Snapdragon 695 5G processor है। इसमें गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और इसमें हीटिंग इशू भी नहीं है। इसमें 5G के छः बैंड दिए गए हैं, जो अच्छी बात है। इस फोन के बैक में 64 मेगापिक्सल।
कैमरा लगा हुआ है, इससे इमेज क्वालिटी बहुत बेस्ट आते हैं। इसमें कलर बहुत अच्छे निकल कर आते हैं। इसमें एक साथ बैक कैमरा और फ्रंट कैमरे को ऑन करके वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में फ्रंट कैमरा 60 मेगापिक्सल का है। इसका पिक्चर क्वालिटी और इसका ब्यूटी मोड बहुत अच्छा है। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ थर्टी थ्री वाट का चार्जर दिया गया है। इसका बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है और यह फुल चार्ज होने में लगभग एक घंटा बीस मिनट का समय लग जाता है, जो बहुत अच्छी बात है।
आप इस फ़ोन के कॉन्स की बात करें तो इसमें फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट नहीं दिया गया है। इसमें सिर्फ आप फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं।
यह एक हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ आता है। इसमें एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें सिंगल स्पीकर दिया गया है और फिंगरप्रिंट सेंसर साइड में दिया गया है। यह फ़ोन सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के लिए अट्ठारह हज़ार आठ सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे।
यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगला फ़ोन है Poco X four Pro five G. सबसे पहले इसके प्रोज की बात करते हैं।
इस फ़ोन का लुक और डिज़ाइन बहुत अच्छा है। इसका बैक पैनल ग्लास का है जो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। इस फ़ोन में I P fifty three rated है, यानी हल्का फुल्का पानी गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, जो बहुत अच्छी बात है। इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर भी दिया गया है। इसका डिस्प्ले काफ़ी अच्छा दिया गया है क्योंकि इसमें six point six seven inch full H D plus super AMOLED display one twenty hertz refresh rate के साथ आता है और मैक्सिमम ट्वेल्व हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस है, जिससे डिस्प्ले सनलाइट में बहुत ब्राइटनेस रहता है। इसमें I R blaster भी दिया गया है, यानी अपने मोबाइल को रिमोट की तरह यूज कर सकते हैं। इसमें कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट मिलता है। फाइव जी के साथ बैंड दिए हैं। इसमें Qualcomm Snapdragon six hundred ninety five five G processor लगा हुआ है, जिससे गेमिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता और हीटिंग इशू भी नहीं है। इस फोन का कैमरा अच्छा वर्क करता है, इमेज क्वालिटी अच्छी आती है। इस फोन में पाँच हज़ार एम एच बैटरी और सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर दिया गया है। इसमें बैटरी बैकअप बहुत ज़्यादा है और बहुत तेज़ी से बैटरी को चार्ज करता है।
अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इस फ़ोन में फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट नहीं दिया गया है। इसमें सिर्फ फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके यूआई में बग्स और ब्लॉटवेयर ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इस फ़ोन का कैमरा लाइट को ठीक से बैलेंस नहीं कर पाता है, जिससे इमेज शूट करने पर इमेज कभी-कभी ज़्यादा ब्राइटनेस हो जाता है। सिक्स जी बी रैम और sixty four G B internal memory के लिए सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे। अभी हमने बीस हज़ार के रेंज में बेस्ट smartphone और उसके प्रो कॉन्स के बारे में बताया। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो technology smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑन कर देना। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं।